हलो एर्वन, वेलकम बैक ट्यू नेटर विडियो, जी आँ बचो, आज हम पढ़ने वाले हैं किंग्डम फंगाई, जी आँ, हम जानेंगे आज किंग्डम फंगाई क्या होता है, इसके स्टडी को हम क्या कहते हैं, इसमें कितने क्लास होते हैं, क्या क्या चरेक्टरिस्टिक करते हैं बालोजी को with the help of trick और कुस डिफरेंट वराइटी से ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं जरा समझते हैं बचों जो किंग्डम फंगाई है ठीक है आपने पढ़ा था रह विटेकर का फाइफ केंडम क्लासिफिकेशन फाइफ केंडम क्लासिफिकेशन में आपने क्य किंग्डम मोनेरा एंड किंग्डम प्रोटेस्टा दोनों को एक्स्प्लेइन कर लिया है अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है प्लीज जा कर देखिए आज हम पढ़ने वाले हैं थर्ड किंग्डम यानि किंग्डम फंगाई ठीक है तो हम इसके बारे में detail में आज यहां पर पढ़ेंगे चले स्टार्ट करते हैं तो अगर हम फंगाई के स्टुड़ी करते हैं तो उसे मा internation कहते हैं बचो ट तो उस्का मिंस क्या हूगा फंगाइ टर्मिनलजी को हमेसा याद रखिएगा ज्राकु किसे लिए-स पर स्षिटी की थी सब-सकरी स्छगाइभाई की थी तो उनका नाम क्या था पी ए माइकेली मैं इन्हें बूलता हूं पा माइकेली ठीक है आप भी नहीं याद रख सकते हैं अगर हम बात करें कि characteristic features क्या है इनका यह फंगाई पाए कहां पर जाते हैं तो देखिए सबसे पहली बात कि फंगस तो हर जगह होते हैं ठीक है आप देखिए कि summer season में आप देखिए summer season जब जादा गर्मिया पड़ती हैं तो जो दाल होती है ना घर में बनी होई दाल ठीक है वो क्या हो जादी खराब हो जादी जब कर देते हैं ठीक है जो ब्रेड होता है ब्रेड पर अगर मॉश्चर है तो फिर वहां पर भी fungus होगा वहीं पर fungus ग्रोव करते हैं suitable होता है उनकी ग्रोथ के लिए अगर हम यूमन से अगर हम बात करें तो आप देखिए summer season में हमें sweating होती है पसीना होता है तो पसीना कहां पर आकर हमारे जो joints हैं वहां पर आकर लग जाता है और सूख जाता है यहां पर बगल में ठीक है य जर्ण समझते हैं characteristic features they are grow on warm and humid places यहां रखेंग बच्चों कहां पर grow करते हैं warm and humid places पर grow करते हैं and they are heterotrophic जी हां यह self food का formation नहीं कर सकते हैं यह दूसरे organism से अपना food लेते हैं just because कि इनके पास कोई भी chlorophyll molecule present नहीं होता and cosmopolitan जी हां इनके sports हर जगर present होते हैं ठीक है यह हर जगह रहते हैं चलिए आगे देखते हैं बच्चों next characteristic features की बात करें हम तो क्या है the body of fungus is consist of fine tubular thread like structure which is called hyphae जी हां इनकी जो body होती है बच्चों वो thin tubular structure like body present होती है structure present होता है जिसे हम क्या कहते हैं hyphae कहते है and यह hyphae क्या करता है बच्चों and network of hyphae is called mycelium और जब यह hyphae क्या करता है एक network का formation करता है joint होता है तो वो क्या करता है mycelium का formation करता है सुनिए जबर जाए कुछ complicated हो रहा है न आई easy करते हैं जैसे आपने देखा था human की body कैसे form होती है चोटी चोटी सिल्स होती है joint होकर क्या बनाते है tissue tissue क्या बनाते है organ organ क्या बनाते है organ system then after क्या बनती है body ठीक है यह तो human का case हो गया लेकिन अगर हम बात करें यहां पर देखे है hyphae है इप हई आपिशिव माई straw क्या बनाएगा myś assunto क्या बनाएगा mycelium अम んतलcoon फैक 椅शनओ फिक है एक ट्यूंबडर रिजेश्ट्ट्र बच्छों यह ट्यूंब़र स्पोस्पोस करिए है जош ट्यूंबडलर स्पोस्पोस करिए है यह ट्यूबलर sculptureники यह तुक्तीं त्समदिए कुछ इसे क्या एक निटकर नियुत क्या है हाइट यह इसो क्या नेट वर्क नो попроб दैजीट यह पनाता है पूरआchen इ diffusion को द भी और जह आगा अब समझ्छते अगर वाक हम आता आ जो बॉड़ी ऐंफिटीवर्ट की होती है तो क्या यहां पर भी हाइप है प्रफृट हैं जी हाँ बिलकुल हैं अब किया होत के हमारे इandaag है होता है औह एक होता है तो हाइफ female समझते हैं सेप्टेट हाइफी क्या होता है यहाँपर देखिय बहुत सारे नुट्रीले प्रेजन है लेकि इसलें कैब अब मैंने बोला हाइफी बड इसमें देखिए बहुत सारे नूकलिज करने वाला को सब्सेंट है इसमें है सप्ते हैं ई सब्सेरेंद करने यह को ningún सबस्य कं दर्च करने घरा गिसमें इह एक एसा हाई एससा हाई जिसमें बहुत सारे नुक्लियस प्रेजंट हूं बट उसे में कोई भी सेम tähän ना थे क्या बोलेंगे एसस相信 होता है इसे में septum absent होता है उसे क्या बोलेंगे एसेप्टेट हाइफी और इसी को हम बोलते हैं multi-nucleated क्या बोलते हैं multi-nucleated हाइफी multi-nucleated हाइफी ठीक है अच्छा यहां पर देख रहे है many nucleus present है न बहुत सारे nucleus present है वैक्छों नुक्लियस प्रेजेंट है बहुत सारे ठीक है ना अच्छा सुनिए क्या इसे कोई और भी नाम देते हैं जी हां बिल्कुल मल्टी नुक्लियेटेड अगर है इसे बोलते हैं सीनो सिटिक क्या बोलते हैं सीनो सिटिक हाइफी बास में आई क्या नाम हमेशा याद रखेगा ठीक है कोई भी बायदोजी में सबसे जो टॉट होता है आपको जो लगता कि नहीं पूछा जाएगा एक्च्छर में वही पूछा जाता है ठीक है तो प्लीस याद रखेगा जो एसेप्टेट हाइफी होते हैं वो एक एक ऐसा है फी जिसमें बहुत सारे न्युक्लिस प्रेजेंट होंगे उसे मल्टी न्युक्लिटेटेड या फिर सिर्स्टिटिक है ठीक है चलिए आगे देखते हैं बचो नेश्ट क्यारेक्टरिस्टिक फीचर क्या है बचो दसेल वाफ फंगाई इस मेड़ आफ काइठी ठीक है ओके यहां पर देखे जो सिल वाल होती है प्लीज इसे याद रखेएगा बस सिल वाल होना चाहिए पूला ठीक है सिल मैंने सिल वाल ठीक है दस सिल वाल आफ फंगाई याद रखे बचो बहुत इंपॉर्टेंट है नीट में पूछा गया क्यूशन अगेन अगेन जितने भी कॉंपटेटिव एक्जाम्स होते हैं वहां पर जो सबसे ज्यादा पूछा गया क्यूशन वह यही है कि जो सिल वाल होती ह सिख 70 कि बनी ओभी है काइटी निगी मिन होती है एंड रिजर्व फूड मडेरियल इस गल जिय में बचो जे health और जैसर आपने देखा था है उन में जो से वाल होगी उसमें क्या होगा काइटीन होगा ठीक है याद रखेंगे झो रिजर्फ फूड मतलब क्या जो फूड का स्टोरेज होता है न किस फॉर्म में होगा ग्लाइकोजन के फॉर्म में होगा बास वमें आई इसे मेंने ओर इसने आप को फंगय याद रखिएगा बहुत ही इंबॉसिटिन है सेकंड जो हैस्टिती है इससे क्या बोलते हैं सैट फंगय गोलते हैं थ्रड बासिदियो माइसिटीज को क्या बोलते हैं क्लब फंगाई कहते हैं and विटेरो माइसिटीज को क्या बोलते हैं बचों फंगाई इंपरफेक्टाई just because sexual reproduction are unknown ठीक है इसमें sexual reproduction अभी तक identify नहीं किया गया है that's why this is a fungi imperfect time and very important they are multi-cellular okay जो fungus होते हैं कैसे होते हैं multi-cellular होते हैं except yeast यानि कि yeast कैसा होता है unicellular होता है जो fungi होते हैं mainly कैसे होते है multi-cellular बहुत सारी सिल्ज से मिलकर बनी होते हैं that's why we call multi-cellular but एक exception है बच्चों और exception ही हमें सब competitive exams में पूछा जाता है वो क्या है यस्ट क्या है एक यूनी सिल्वर फंगस है एंड स्मालिस्ट फंगाई याद रखेगा ठीक है तो मैं थोड़ा साइड में होता हूं तो आप इसको नोट कर लीजी फिर हम चलते हैं देखते हैं मोड़ फ न्यूट्रीशन क्या होने वाला है फंगस का कि उसको जरण समझ करते हैं तो मैं यहाप लगता हूं फंगाय है कैसे होते हैं हेट्रो ट्रॉफिक होते हैं यानि कि यह अपना जो फूड है किसी दूसरे आरगनिजम से अप्टेंड करते हैं तो हेट्रोट्रोफिक मोड़ नूट्रिशन तो बहुत टाइप का होता है कितने टाइप का होता है बच्चों देखी ज़रा यह क्या हो सकते हैं ठीक है नमबर वन यह क्या हो सकते हैं यह सेप्रोफाइट हो सकते हैं सेप्रोफाइट हो सकते हैं यह सकते हैं सेकेंड वन क्या ह सकता है बच्छों सिंब्योर्टिक हो सकते हैं अच्छा ध्यान से समझेगा अगर आपने मैं हमेशा यह कंचिडर करके चलूंगा कि आपको नहीं आता ठीक है जीरू से मैं बताऊंगा टैंग टेकिंग जरूर होगा लेकिन आप चीजों को अच्छी तरीके से समझ लेंगे सा हो अते हैं जरू सुगी यहाद रगेनिजम नहीडिज विच ग्रोगण झिल्टम्सटेहऊ अच्छ। फे समझी है सब्सक्राइब में शर्थ एइसा ऑर्गनिजम जो की डीड़ करता है जो सडी-घली चीज़ों पर ग्रोग करते हैं उन्हें क्या बोलते हैं सेप्रोफाइब मीकशन होती है क्या बोलते हैं सेप्रोफिटिक कंडिशन तो कौन साइसा फंगस है जो कि सड़ी गली चीजों पर डेड़ और डिकेंग पार्ट्स पर ग्रू करता है तो इक्जाम्पल्स में मैं यहां पर लिखता हूं बच्छो एक्जाम्पल क्या-क्या होंगे इसके देखी नंबर वन इस सेक्रोमाइसी सेरेविसी का नाम है ठीक है अचा अलकोहल वगरा कर प्रोडक्शन के लिए प्रेवरेश वगरा के लिए हम इसका यूज करती है है ना इटली वगरा बनाने के लिए अचा नेश्टमन बच्छो राइजोपस राइजोपस मस्लूम आप जानते हैं एंड जफने यहर गरा ट्रेवरेश च्छियो निच हां नस इंड गरा ट्रोडन टै lots लिए प्रॉड़ेश यहर औरी जैवरेश्या गार गराने एंड यहर ज57 un स क्या करते हैं हम क्या अ बोलेंगे भी ऐसकॉल őए यसवे ऑफिर से नुख्सान पहँचाते हैं उन्हें क्या बोलेंगे हम परसाइट कहते हैं टिक है अच्छा अब कौन सा ऐसा आफ्र गिनीजम है और से फंग गंस है जो के परसाइटिक है जो क्या से से फूड लेता है औरने नुकसान पहुंचाता है तो जी आव बचो इग्जाम्पल मैं यहांपर लिखता हूँ मस्टर्ड क्लांट यह क्या करता बर यानि कि जिससरो का और होता है उसकी लीफ पर फील्ड एप घॉन से रिलेटेड है तो Aww यांग व्हाव में आप मिंडर्ल का कुंडर होता है एकिया देखें तो अब लीव पर मस्टर्ड की लीव पर कुछ वाइटी स्पोर्ट्स आपको मिल जाएंगे और वह वाइट स्पोर्ट्स किसके कारण होगा फंगस के कारण होगा उस फंगस का नाम क्या होगा बच्छो अलबीगो बास में आई चली नेक्स्ट वन देखते हैं सिंबियोटिक सिंबिय इन वीच तू और गैनिजम तू और गैनिजम भीपेटिटे टू इच अदर बैनिफी टेड ने बैनिफी टेड टू इच अदर जिया एक ऐसा इंट्रेक्शन जिसमें दो ओर गैनिजम एक दूसरे को फायदा पहुचाते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, बचों, Symbiotic Association बोलते हैं, अच्छा, Symbiotic Association ज़रा समझीगा, यहाँ पर देखिए, सपोस करिए, यहाँ पर कोई A है, और यहाँ पर कोई और इसम है B, तो कौन-कौन से ऐसे हैं, जो की, Symbiotic Relations रो करते हैं, Fungus, ठीक है, तो No.1 is Lichen, Lichen कैस, Symbiotic Association है, किसका, Fungus का, And Second One is Mycorrhizor, Mycorrhizor, ठीक है, अच्छा, जो Fungus होता है, बच्छो, यह किसका, किसका Symbiotic Association है, Fungi plus Algae, ठीक है, अगर Fungus Algae के साथ Associate हो जाएगा, तो क्या बनाएगा, Lichen, वाइट, अगर Fungi, जियां, Fungi plus Root of Higher Plants, Root of Higher Plants, जियां, अगर Higher Plants की अगर Root है, और Fungus है, दोनों एक दूसरे साथ Associate हो गए, तो क्या बनेगा, Mycorrhizor, Example से याद कर लीजिएगा, ओके, आई हो, यह वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई है, तो Like करें, Share करें, Subscribe करें, हमें motivate करने के लिए, तो मिलते हैं आपसे नेस्ट वीडियो में, एक नई information के साथ, अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है, या फिर किसी particular topic पर आप वीडियो चाहते हैं, तो नेसी comment section में mention करें, बनागर पर वीडियो बनाकर प्रोवाइड कर दूँगा, तो next जो lecture होगा बच्चों, उसमें हम पढ़ेंगे, reproduction, फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे, टाइप्स क्या होता है, कितने टाइप्स के होते हैं, सभी टाइप्स को हम explain करेंगे यहां, तो मिलते हैं आपसे नेसी वीडियो में, एक नई information के साथ, तब तक के लिए, जय!